पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। बिहार के इस वक्त करीब 16 जिले बाढ़ से प्रभावित है। जो आम जनता है बेहद परेशान है। कई लोगों ने अपना घर खो दिया है, कई लोगों के बाढ़ के पानी में बहने की भी खबर सामने आई है। ऐसे में आपको बता दें कि निर्दलीय सांसद पप्पू यादव मसीहा बनकर दरभंगा पहुंचते हैं। वहां मौजूद आम जनता जो कि पूरी तरीके से बाढ़ से प्रभावित है, उनकी सहायता करते नजर आ रहे हैं। जनता के बीच में नोट बांटते, पैसे बांटते नजर आ रहे हैं ताकि इस संकट की घड़ी में जो आम जनता है उसकी कुछ सहायता हो सके। साथ ही साथ आपको बता दें कि सरकार पर जबरदस्त तरीके से भड़कते नजर आए हैं पप्पू यादव। सरकार पर आरोप लगाते नजर आए कि जनता इस तरीके से परेशान है लेकिन कोई आलोक लेने वाला नहीं है। साथ ही साथ आम जनता की सहायता की मांग करते नजर आए, कम्युनिटी किचन बनाने की मांग करते नजर आए हैं। किस तरीके से आम जनता की तो मदद कर ही रहे पप्पू यादव, साथ ही साथ सरकार पर भड़कते हुए क्या कुछ मांग कर रहे थे, उनका ये बयान सुने।
कि 2025 में कुशात राष्ट्र की आई, उसके बाद जनता ने फिर वोट दे दिया, तो सरकार को लगता है फिर हम 1 क्विंटल चावल दे देंगे, फिर बात भूल जाएंगे, फिर वोट मिल जाएगा हमको 25 में। ये तो हालात है।
बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए क्या करनी चाहिए सरकार?
सर, सरकार को अभी करना चाहिए, पूरा खजाना बाढ़ पीड़ित को दे देना चाहिए। हर आधा किलोमीटर पर कम्युनिटी किचन और पूरी तरीके से फ्री चारा, मवेशियों की चारा की व्यवस्था, डॉक्टर की व्यवस्था, एनडीआरएफ की व्यवस्था, निगरानी हेलीकॉप्टर के द्वारा। लेकिन सरकार 3 दिनों से, कल से आज तक सोई हुई है और लोग भूखे हैं।
सबसे बड़ी बात है, कई लोग फंसे हुए हैं सब
सर, कुछ बचे ही नहीं सर, और अभी तक एनडीआरएफ नहीं आई सर, कुछ बचा नहीं।
पप्पू यादव अपने स्टाइल में अक्सर अपने बुलेट बाइक पर नजर आते हैं और उसी तरीके से वो बाढ़ से प्रभावित दरभंगा पहुंचते हैं। उनके साथ राजद नेता ललित यादव भी नजर आते हैं। साथ ही आपको बता दें तमाम पप्पू यादव के समर्थक उनके साथ आप देख सकते हैं तस्वीरों में वो नजर आते हैं। और वहां की जो आम जनता है जो पूरी तरीके से बाढ़ से प्रभावित है, उनके बीच नोट बांटते, पैसे बांटते नजर आ रहे हैं पप्पू यादव, आम जनता की सहायता करते नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ केंद्र सरकार पर भी जबरदस्त तरीके से निशाना साधते हैं, नीतीश सरकार पर जबरदस्त तरीके से निशाना साधते हैं और कहते हैं कि आम जनता है जो हर साल इस तरीके से प्रभावित होती है, लेकिन जो सरकार है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। थोड़े बहुत सामग्री बांटकर वो अपना पल्ला झाड़ लेती है सरकार, लेकिन जो जनता है वो परेशान है और अब जनता को मूर्ख नहीं बनाया जा सकता है। पप्पू यादव निर्दलीय सांसद है, दरभंगा पहुंचते हैं, बाढ़ से प्रभावित लोगों की सहायता करते नजर आते हैं और साथ ही साथ सरकार से मांग करते हैं कि जल्द से जल्द जो बाढ़ प्रभावित इलाके हैं वहां सरकार मदद पहुंचाए, एनडीआरएफ एसडीआरएफ की टीम पहुंचे, साथ ही साथ कम्युनिटी किचन बनाया जाए ताकि किसी को भूखे पेट ना सोना पड़े, आम जनता की परेशानी कुछ कम हो सके। हमने आपको तस्वीरों में दिखाया पप्पू यादव जनता की मदद करते हुए, पैसे बांटते हुए, ताकि इस संकट की घड़ी में बाढ़ से जो लोग प्रभावित हैं उनकी कुछ सहायता हो सके। साथ ही साथ सरकार पर भी भड़कते नजर आए पप्पू यादव। क्या कुछ कह रहे थे ये हमने आपको सुनाया। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए citypostlive. धन्यवाद।